यानी ऑटो क्लीनिंग करेंगे हमारा रूम को। तो इसमें क्लिक करना है एंड ये चलने लगेगा। एंड अभी ये चार्जिंग स्टेशन में जा रहा है। चार्जिंग स्टेशन यानी डस्ट क्लीनिंग स्टेशन के ऊपर जा रहे हैं। और अभी इस वीडियो को लाइक करके I T creators YouTube channel को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड इस बेल आइकन में क्लिक करके ये ऑल में क्लिक कर दीजिए। ये है deebot N eight plus vacuum plus mopping robot and ये नया वाला मॉडल का जो रोबोट है ये फुल्ली ऑटोमेटेड है। तो सबसे पहले हम इस बॉक्स को अनबॉक्सिंग करते हैं, देखते हैं इस बॉक्स के अंदर आपको क्या क्या कंटेंट देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले ये दो लॉक को अनलॉक करना है एंड धीरे से इसका ढक्कन को अनबॉक्सिंग मतलब अनफोल्ड करना है। तो इसे हम खोलेंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं इसके अंदर एक हैंडल दिया गया है इस बॉक्स को ओपन करने के लिए। शायद इसके अंदर रोबोट है, काफी बड़ी है, आपको ध्यान से निकालना पड़ेगा। तो हम इसे अभी साइड में रखते हैं एंड उसके बाद आपको और एक बॉक्स मिलेगा। इस बॉक्स के अंदर आप देख सकते हैं ये सभी एक्सेसरीज दिया गया है। ऊपर में ही आपको आइकन देखने को मिल जाएगा। तो अभी इस बॉक्स को भी हम साइड में रखते हैं एंड फाइनली आप देख सकते हैं इस बॉक्स के अंदर तो इसका प्रोटेक्टिंग कवर तो निकल गया। ये भी काफी बड़ा एंड भारी है, आपको ध्यान रखना पड़ेगा निकालते वक्त, ध्यान से निकालिए। एंड इसको भी अभी हम इस टेबल के ऊपर रखेंगे। तो बॉक्स अभी हम नीचे कर देते हैं। तो ये था बॉक्स कंटेंट, जो ये बड़ा सा बॉक्स के अंदर ये दो बॉक्स एंड ये ऑटोमेटेड क्लीनिंग स्टोरेज आपको मिलेगा। तो अभी हम ये vacuum cleaner को निकाल के एक एक करके असेंबलिंग करके आपको दिखाएंगे, ताकि आप भी स्टेप बाय स्टेप ये vacuum cleaner को आप असेंबलिंग करके यूज कर सकते हैं। तो चलिए अभी देखते हैं। तो सबसे पहले तो हम देखेंगे ये ऑटो एम्प्टी स्टेशन को, जो स्मार्ट ऑटो एम्प्टी स्टेशन है। तो नीचे से इस कवर को हटाते हैं। इस ऑटो एम्प्टी स्टेशन को आप देख सकते हैं। इस स्टेशन को आप वॉल के साइड में किसी भी जगह में रख सकते हैं। ये ऑटो एम्प्टी स्टेशन के पीछे की तरफ आपको देखने को मिल जाएगा एक प्लग पॉइंट, जिस पॉइंट के साथ वायर को कनेक्ट करना है एंड उस प्लग को फिर से बोर्ड के साथ कनेक्ट करना है। तो अभी हम देखेंगे ecovacs का ये जो बॉक्स है, मतलब ये सभी जो टूल्स हैं, तो इस टूल्स को हम अभी निकाल के देखते हैं। तो सबसे पहले हमें इस बॉक्स को खोलना पड़ेगा। यहाँ पर आपको सील देखने को मिलेगा।
तो बॉक्स को खोलते हैं। बॉक्स को खोलने के साथ साथ आप देख सकते हैं इसके अंदर सबसे पहले आपको मिलेगा मॉपिंग क्लॉथ, जो मॉपिंग प्लेट के साथ ये अटैच्ड होके ही आएगा। तो मॉपिंग क्लॉथ एंड प्लेट को अभी हम साइड में रखते हैं। एंड उसके बाद आपको देखने को मिल जाएगा microfibre mopping pad for Deebot. ये जो मॉपिंग पैड था आपको एक्स्ट्रा और कुछ मॉपिंग पैड दिया जाएगा जो इस पैकेट के अंदर आपको मिलेगा। ऐसे ही मॉपिंग पैड आपको मिल जाएगा। इसका ब्रशेस को, जो vacuum cleaner का जो इस रोबोट का फ्रंट में ये दो ब्रश अटैच्ड होगा नीचे की तरफ, तो इसको भी अभी हम साइड में रखते हैं। तो अभी हम निकालते हैं इस बॉक्स को। यहाँ से आपको देखने को मिल जाएगा कुछ पेपर वर्क्स। इसको खोल के हम देखते हैं इसके अंदर है क्या। तो इसके अंदर से सबसे पहले आपको मिलेगा एक वारंटी कार्ड एंड एक वारंटी कार्ड बुक। ये वारंटी बुक कौन सा प्रोडक्ट के ऊपर कितना वारंटी आपको मिलेगा उसके बारे में लिखा हुआ है। एंड अभी हम इसको साइड में रखते हैं। एंड यहाँ पर आपको मिलेगा एक मोटा सा यूजर गाइड मैनुअल बुक। इस यूजर गाइड मैनुअल बुक में आपको मल्टी लैंग्वेज का फीचर यानी सुविधा मिलता है। अगर आप अलग अलग देश में अब रह रहे तो अलग अलग लैंग्वेज में आपको मिलेगा। तो अभी हम इस यूजर गाइड मैनुअल बुक को भी साइड में रखते हैं। एंड इसके अंदर से आपको मिलेगा फिल्टर बैग, मतलब इस टूल के अंदर, इस एम्प्टी स्टेशन के अंदर जो फिल्टर बैग रहता है उस बैग को भी आपको एक्स्ट्रा दिया जाएगा। कितना बैग दिया गया है अभी हम देखते हैं। एक्स्ट्रा आपको एक बैग दिया जाएगा क्योंकि ये बैग को आप रीयूज कर सकते हो। इसके अंदर एक बैग दिया गया है एंड एक्स्ट्रा आपको और एक बैग दिया जाएगा। तो इसको भी अभी हम पैकेट के अंदर रख के साइड में करते हैं। तो ये सभी कंटेंट था इस टूल बॉक्स के अंदर। अभी इसके अंदर और कुछ नहीं आपको मिलेगा। तो अभी हम इस बॉक्स को साइड में कर देते हैं। तो अभी हम निकालेंगे हमारा मेन कंटेंट, हमारा mopping and vacuum robot cleaner. तो इसको अभी हम निकाल के देखते हैं। वो काफी प्रीमियम है भाई, इसका कलर सच में कमाल का है। देखते ही आपको एक अलग फील आएगा, प्रीमियम वाला फील। तो इसके अंदर बस इस vacuum cleaner robot को ही दिया गया है। इसके साथ इस बॉक्स के अंदर और आपको एक्स्ट्रा कुछ नहीं मिलेगा। तो इसको धीरे धीरे निकालना है क्योंकि ये काफ़ी हेवी वेट है इसके। हमारा ये robot vacuum cleaner को अभी हम देखते हैं, इसको एक्सप्लोर करते हैं। इसके ऊपर में आपको प्लास्टिक रैपिंग देखने को मिलेगा, इसको आपको हटाना ही पड़ेगा।
फर्स्ट आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा ओपन, तो यानी यहाँ से इसको ऊपर की तरफ करना है एंड ये चीज़ को आप देख सकते हैं, यानी यहाँ पर आपको एक मिनी यूज़र गाइड दिया गया है एंड यहाँ पर एक बारकोड भी दिया गया है। इसका ऐप को डाउनलोड आप कर सकते हैं जो app store and Google Play Store में अवेलेबल है, ecovacs का जो ऐप है। एंड उसके बाद यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा एक क्लीनिंग ब्रश, जो ब्रश से आप धूल वगैरह को इजीली क्लीन कर सकते हैं। एंड इसके पीछे की तरफ आपको देखने को मिल जाएगा एक ब्लेड, जिससे आप हेयर वगैरह जहां पर अटकता है उसको आप इजीली काट सकते हैं एंड उसको क्लीन करके निकाल सकते हैं। एंड यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा एक डस्ट टैंक, जिसको कुछ इस तरीके से निकालना होता है। ये डस्ट टैंक अपग्रेड वर्जन से है क्योंकि इसके नीचे से ये एम्प्टी स्टेशन डस्ट को क्लीन कर लेता है एंड इस फिल्टर बैग में सारे डस्ट चला जाता है, तो ये फुल्ली ऑटोमेटेड है। एंड फिर से इसे आप कुछ इस तरीके से यहाँ से यहाँ पर रख सकते हैं एंड ऐसे इसे लॉक कर सकते हैं, तो ये लॉक हो जाएगा। एंड यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा एक ऑन ऑफ मेन बटन, जिसको ऐसे स्लाइड करने से ये एक्टिव हो जाता है। तो यहाँ पर आपको लाइट शायद दिख रहा है, मतलब ये एक्टिव हो चुका है। अब ये स्लीप मोड में है। अगर इस बटन को हम प्रेस करेंगे तो ये एक्टिव हो जाएगा, यानी ऑन हो जाएगा। तो ये है एक क्विक स्टार्ट बटन जो मल्टीफंक्शन है। इसको आप प्रेस करके इस रोबोट को आप मैनुअली चला सकते हैं। एंड यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा एक मेन बटन एंड यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा ये वाईफाई यानी कनेक्शन का एक रिस्टार्ट बटन। यहाँ पर भी आपको एक बारकोड देखने को मिल जाएगा जो ऐप से इस रोबोट को कनेक्ट करने के लिए दिया गया है। इसको स्कैन करके आप डायरेक्ट इस रोबोट को आपका स्मार्टफोन के साथ कनेक्ट कर सकते हैं। तो ये सभी था इसके अंदर सारे प्रोसेस। तो अभी हम इस ढक्कन को ऑफ कर देते हैं। तो रोबोट को ऑन करने से पहले आपको ये सभी प्लास्टिक रैप को हटाना पड़ेगा। तो सारे प्लास्टिक रैप को हटाने के बाद आपको क्या करना होगा, आपको ये सभी चीज़ को भी हटाना पड़ेगा। तो इसको हटाने के लिए आप यहाँ पर एरो देख सकते हैं, तो एरो को यहाँ पर ऐसे रखें, इसको ऐसे हटाना है। एंड ये दोनों को हटाने के लिए ये एक्चुअली फोम लॉक है, ये सभी टूल को एकदम लॉक करके रखता है। तो यूज़ करने के लिए आपको ये सभी चीज़ को हटाना पड़ेगा ऐसे। तो एंड यहाँ पर आपको और एक लॉक देखने को मिल जाएगा, तो एरो को पकड़ना है एंड ऐसे खींचना है। तो ये सभी अनलॉक हो गया, आप देख सकते हैं ये प्रॉपर वर्क कर रहा है। एंड अभी इसके नीचे की तरफ अभी हम देखते हैं, नीचे में आपको देखने को मिल जाएगा, इसके नीचे में यहाँ पर एक क्लीनिंग ब्रश है, जिस ब्रश को आप क्लीन करने के लिए इसको ऐसे अनलॉक कर सकते हैं एंड ऐसे निकाल सकते हैं। उसके बाद इस ब्रश को भी आप ऐसे निकाल सकते हैं, इसको भी आप धो सकते हैं। एंड इसके ऊपर अगर कोई हेयर वगैरह अटक रहा है तो उस क्लीनिंग टूल से, मतलब काटर टूल से हेयर वगैरह को कर सकते हैं एंड उसके बाद फिर से धो के इसको धूप में सुखा सकते हैं। तो ऐसे फिट करना है, फिट करके ऐसे लगा देना है। एक बार देखना है प्रॉपर ये घूम रहा है कि नहीं। एंड उसके बाद ये जो गार्ड है, इस गार्ड को, इस क्लिप को कुछ ऐसे ऐसे स्क्वीज करना है एंड फिर से ऐसे लगाना है। एंड उसके बाद यहाँ पर जो हम बात कर रहे थे जो दो क्लीनिंग ब्रश की, वो ये दो क्लीनिंग ब्रश को कलर मैच करके बस असेंबलिंग करना है। तो बहुत ही ईजी है, इसको बस दो ब्रश फिट हो चुका है। इसके पीछे की तरफ आपको मिलेगा एक वाटर टैंक, जिसको कुछ इस तरीके से इस क्लिप को दबाना है, फिर से ऐसे निकालना है। इस टैंक के अंदर आप वाटर फिल करके रख सकते हैं, क्योंकि ये रोबोट मॉपिंग भी करता है, तो वाटर स्प्रे करके ये मॉप करता है ताकि आपके फ्लोर में जो सभी धूल वगैरह रहेगा सब कुछ एकदम क्लीन कर लेगा। तो इसके अंदर वाटर भरने के लिए, यानी पानी भरने के लिए इसको ऐसे खींचना है एंड इसके अंदर से आप पानी भर सकते हैं। पानी भरने के बाद आपको ऐसे इसे फिट करना है, एक आवाज आएगा, मतलब ये पूरा अटक चुका है। अभी हम इसको ऐप के साथ कनेक्ट करेंगे। तो deebot का जो ऐप है हम पहले से ही यूज़ करते हैं, क्योंकि deebot का एक रोबोट हम पहले से ही यूज़ कर रहे हैं। तो ऐप तो हमारा स्मार्टफोन में है, तो अभी हम इस ऐप के साथ ये नया रोबोट को कनेक्ट करेंगे। तो नया रोबोट को कनेक्ट करने के लिए पहले आपको क्या करना पड़ेगा, पहले आपको ये ऑन करना पड़ेगा। ये ऑन हो जाएगा। उसके बाद आपको करना होगा ये स्कैन वाला बटन में क्लिक, इसको स्कैन करेगा एंड यहाँ पर आपको दिखाएगा आपका वाईफाई एंड वाईफाई का पासवर्ड यहाँ पर आपको दिखाएगा। तो उसके बाद यहाँ पर आपको नेक्स्ट में क्लिक करना है एंड यहाँ पर दिखाएगा I have switched on. तो यहाँ पर आपको डेमो भी दिखाएगा। तो ये ऑन हो चुका है। यहाँ पर म्यूज़िक का सिंबल दिखा रहा है, यानी आपको पूछ रहा है क्या आपका रोबोट म्यूज़िक का साउंड दिया। तो हाँ, हमने हमारा रोबोट म्यूज़िक का साउंड दिया। तो I have switched on DEEBOT. तो इसको इसको टिक करने के बाद आपको नेक्स्ट में क्लिक करना है। यहाँ पर आपको कंफर्म करना है कि हाँ हम साउंड सुने, I have heard the sound. तो उसके बाद नेक्स्ट में क्लिक करना है एंड हॉटस्पॉट के साथ, यानी आपका घर का वाईफाई के साथ ये कनेक्ट होएगा।
यहाँ पर दिखा रहा है कनेक्ट करने के लिए, तो यहाँ पर आप कनेक्ट में क्लिक कर दीजिए एंड ये कनेक्ट हो जाएगा।
Connected. Please go back to the app to continue the setup.
हाँ, मतलब ये कनेक्ट हो चुका है एंड ये अभी गो टू सेटिंग दिखा रहा है, तो सेटिंग में जाना है। तो यहाँ पर आपको दिखाएगा, यहाँ पर आप कस्टम नेम भी डाल सकते हैं। यहाँ पर इसका नाम जो है deebot n eight ही हम रखेंगे। उसके बाद हम डन में क्लिक करेंगे एंड यहाँ पर आपको अब अगर आप अलग अलग रोबोट यूज़ कर रहे हैं तो आपको यहाँ से रोबोट को आप स्विच कर सकते हैं एंड आप रोबोट को डिलीट भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको दिखेगा deebot ऑस्मो टी एट जो हम पहले से यूज़ कर रहे हैं एंड नया वाला रोबोट को अभी हम देखेंगे। तो यहाँ पर अगर आप एक ऐप के अंदर मल्टीपल रोबोट यूज़ कर रहे हैं, यानी ये robot vacuum cleaner को यूज़ कर रहे हैं, तो यहाँ पर आपको क्या करना है, ऐप को ओपन करने के बाद किस रोबोट से आप क्लीन करना चाह रहे हैं उसको बस ऐसे स्लाइड करना है। ये है हमारा नया robot deebot N eight plus. अभी इसके अंदर छियासठ परसेंट चार्ज है एंड ये ऑनलाइन दिखा रहा है। यहाँ पर आपको ऑटो क्लीनिंग का एक बटन मिलेगा एंड यहाँ पर रिटर्न टू चार्ज का एक बटन मिलेगा एंड यहाँ पर एंटर the robot जो मेन बटन है, अभी हम इस बटन में क्लिक करते हैं एंड रोबोट के अंदर घुसते हैं। तो रोबोट के अंदर जाने के बाद यहाँ पर आपको दिखेगा टर्न ऑन कंटिन्यूअस क्लीनिंग, तो इसको आप ऑन कर सकते हैं एंड उसके बाद आप नेक्स्ट कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं do not disturb, मतलब इस रोबोट को रोबोट के अंदर टाइमर भी सेट कर सकते हैं जिस टाइम के अंदर ये ऑटोमेटिक एक्टिव होके आपका घर या फ्लोर को क्लीन कर देगा। तो अभी ये रोबोट का जो पहला काम है, जब ये रोबोट को आप पहली बार चला रहे हैं, रोबोट का पहला काम है ये आपका फ्लोर का मैप डिटेक्ट करके इसके अंदर सेव करेगा। तो क्रिएट मैप में क्लिक करना है। अभी हमारा ये रोबोट टेबल के ऊपर है। मैप बस ऐसे इसको क्लिक करना है एंड आपका पूरा फ्लोर के ऊपर ये घूमेगा, घूम के पूरा फ्लोर का मैप क्रिएट कर लेगा। जहाँ पर स्पेस है पूरा स्पेस को जहाँ जहाँ ये घूमेगा उसका मैप क्रिएट कर लेगा, फिर ये ऑटोमेटेड काम करेगा। तो अभी हम डेमो दिखा रहे हैं तो मैप को अभी हम सेट कर लेते हैं, उसके बाद आपको दिखाते हैं ये रोबोट कैसे काम करता है। हाँ, ये जो मैप आप देख रहे हैं ये घूम के मैप क्रिएट करने के बाद आपको कुछ ऐसा इंटरफेस दिखेगा। ये हमारा पहला वाला रोबोट का मैप है जो हम पहले से ही क्रिएट करके रखे थे। तो आपको कुछ इस तरीके का दिखेगा एंड इसके अंदर आपको यहाँ पर दिखेगा क्लीनिंग प्रेफरेंस। तो क्लीनिंग प्रेफरेंस में आपको मिलेगा अलग अलग क्लीनिंग प्रेफरेंस, जैसे कि इसका स्पीड आप एडजस्ट कर सकते हैं एंड कितना बार आप क्लीनिंग करना चाह रहे हैं आपका घर के अंदर, वन एक्स या टू एक्स। एक बार पूरा घर को क्लीन करने के बाद फिर से अगर आप चाह रहे हैं और एक बार क्लीन करें तो टू एक्स मोड आप यूज़ कर सकते हैं, वन एक्स आप यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप वाटर फ्लो को एडजस्ट कर सकते हैं, लो, हाई, स्पीड, इसको आप ऐसे एडजस्ट कर सकते हैं, उतना ही वाटर फ्लो करेगा आपका फ्लोर के हिसाब से। आप जितना चाह रहे हैं उतना वाटर फ्लो करके आपका फ्लोर को मॉप करेगा। तो यहाँ पर आपको क्लीनिंग प्रेफरेंस दिखेगा, उसके बाद यहाँ पर आपको दिखेगा, उसके बाद यहाँ पर जो थ्री डॉट है इसमें आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा अलग अलग ऑप्शन। यहाँ से आप देख सकते हैं इसका बाकी एडिशनल फीचर जिसको आप ऑन ऑफ कर सकते हैं आपका हिसाब से। तो ये सभी था बेसिक ओवरव्यू हमारा ये ecovacs ऐप का। तो अभी हम देखेंगे इस रोबोट को कैसे यूज़ करते हैं। तो हमारा ये क्लीनिंग स्टेशन रेडी हो चुका है, यानी स्विच बोर्ड के साथ ये जुड़ चुका है। तो अभी जो हमारा काम है, हमारा ये रोबोट को अभी चलाना है। ये रोबोट फ्लोर से जितना कूड़ा वगैरह कलेक्ट करेगा सब कुछ क्लीनिंग स्टेशन में आने के बाद ऑटोमेटिकली ये रोबोट के अंदर से सारे डस्ट को ये ऑटोमेटिक कलेक्ट कर लेगा। तो डस्ट को निकालने के लिए आपको जो करना पड़ेगा, इसके अंदर डस्ट बैग रहेगा। तो ये जो आप थ्री यहाँ पर देख रहे हैं, यहाँ पर बस आपको एक बार ऐसे क्लिक करना है एंड ये ओपन हो जाएगा। तो इसके अंदर से आपको मिलेगा ये डस्ट बैग। डस्ट बैग को निकालने के लिए आपको बस ऐसे खींचना है। तो डस्ट बैग को क्लीनिंग स्टेशन के अंदर से निकालने के बाद इसके अंदर जो सभी डस्ट रहेगा आपको कुछ इस तरीके इसके नीचे की तरफ करना है एंड उसके बाद ये जो छेद आप देख रहे हैं इससे डस्टबिन में सारे कूड़ा वगैरह को ऐसे फेंक देना है। फिर से डस्ट बैग को कुछ इस तरीके से इसके अंदर फिर से सेट करना है। ये रीयूजेबल है। आप एक चीज़ ध्यान में रखिए, इस चीज़ को कार्डबोर्ड से बनाया गया है, आपका हाथ में पानी नहीं होना चाहिए। अगर ये भीग जाएगा तो ये ख़राब हो सकता है। तो ये चीज़ को आप ध्यान में रखिए, आपका हाथ में पानी नहीं होना चाहिए। तो फिर से इसको इस क्लीनिंग स्टेशन के अंदर इंस्टॉल करने के लिए इस कार्डबोर्ड का जो एरो आप देख रहे हैं, यहाँ पर दो नॉच है, इस तरफ एंड इस तरफ दो नॉच है। इस नॉच के अंदर से बस इस तरीके से लगाना है, ऐसे पुश करना है, ये अंदर चला जाएगा। एंड यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर दो क्लिप है, इस तरफ एंड इस तरफ जो वाइट सा क्लिप है ये अटक जाएगा, ये निकलेगा नहीं। यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर जो दो पिन दिया गया है चार्जिंग होने के लिए दिया गया है, यानी ये चार्जिंग स्टेशन भी है एंड क्लीनिंग स्टेशन भी है। रोबोट इसके अंदर ऑटोमेटिक आ जाएगा। इसके अंदर जैसे ही रोबोट टच करेगा ये रोबोट ऑटोमेटिक चार्ज होने लगेगा। एंड यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर दो छेद दिया गया है एंड सिलिकॉन रबर से यहाँ पर कवर किया गया है। तो ये क्लीनिंग स्टेशन यानी चार्जिंग स्टेशन में पावर अप करने के साथ साथ यहाँ पर आपको एक वाइट एल ई डी लाइट देखने को मिलेगा। तो जब भी ये क्लीनिंग स्टेशन को आप ओपन करेंगे ये लाइट रेड हो जाएगा एंड इसको बंद करने के साथ साथ ये फिर से वाइट हो जाएगा। तो अभी हम इस रोबोट को ऑन करके देखते हैं, यानी चार्जिंग स्टेशन में ले जाके देखते हैं, चार्ज करते हैं रोबोट को। रोबोट को फुल्ली एक्टिवेट करने से पहले ये जो वाटर टैंक है, वाटर टैंक के नीचे में ये मॉपिंग प्लेट को आपको इंस्टॉल करना है। बहुत ही सिंपल है। ये जो दो क्लिप देख रहे हैं कुछ इस तरीके से आपको लगाना है एंड ये फिट हो जाएगा। फिर से इसके अंदर पानी डाल देना है। पानी डालने के बाद कुछ इस तरीके से क्लिप को ऐसे प्रेस करके ये फिट हो चुका है, यानी हमारा रोबोट अभी फुल्ली रेडी है। तो सब कुछ रेडी होने के बाद आपका ऐप से आप क्लिक कीजिए return to charge.
Returning to charge.
ये ऑटोमेटिकली स्कैन करेगा इसका चार्जिंग स्टेशन किधर है, ये उधर ऑटोमेटिकली जाके चार्ज होने लगेगा। ये डिटेक्ट कर लिया है,
Starting charging.
ये अभी चार्ज होने लगा है। ये ऑटोमेटिकली चार्ज हो जाएगा, यानी इसका चार्ज जब भी फुल हो जाएगा ये ऑटोमेटिकली प्लग से अनप्लग कर लेगा खुद को। तो अभी हमारा रोबोट को ऑटो क्लीनिंग मोड में चलाएंगे, यानी ऑटो क्लीनिंग करेंगे हमारा रूम को। तो इसमें क्लिक करना है
Starting cleaning.
And ये चलने लगेगा।
कर चुका है एंड अभी ये चार्जिंग स्टेशन में जा रहा है। तो इसके चार्जिंग स्टेशन किधर है ये पहले ढूंढेगा एंड उसके बाद ये ऑटोमेटिकली चार्जिंग स्टेशन में जाने लगेगा। तो आप देख सकते हैं ये किस तरीके से धीरे धीरे इसका चार्जिंग स्टेशन यानी डस्ट क्लीनिंग स्टेशन के ऊपर जा रहे हैं।
Starting charging.
ये चार्ज लेने के अभी इसका क्लीनिंग स्टेशन चालू हो गया है। इसके अंदर जो सभी डस्ट था वो सभी डस्ट ये डस्ट क्लीनिंग स्टेशन के अंदर जा रहा है। तो दोस्तों ये था हमारा DEEBOT N eight plus fully automated robot vacuum cleaner जो डस्ट क्लीनर स्टेशन के साथ आ रहा है। तो इसको आप खरीदना चाहते हैं तो इसका परचेज लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो दोस्तों ये अमेजिंग वीडियो आपको अच्छा लगा तो आपका फ्रेंड्स के साथ फेसबुक एंड व्हाट्सएप में शेयर कीजिए। एंड अभी आपका स्क्रीन में मेरा सेकंड यूट्यूब चैनल का प्रोफाइल पिक्चर को क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए, जहां पर आपको काफी सारा नया गैजेट्स देखने को मिलेगा। तो नया एडवांस टेक्नोलॉजी गैजेट्स को देखते रहिए एंड नया इन्वेंशन करते रहिए।